अब सर्थ शुरू हो जाएगी मुझे एक ऐसा थिकाना ढूनना पड़ेगा जहां मैं खुद को सर्थ और ठंड से बचा सकूँ अगर अगर मैं कुछ ऐसा करता हूँ जिससे पुलीस मुझे पकड लेती है और विंटर आइलेंड की जेल में बेचती है तो मेरा काम हो जाएगा मुझे कुछ तो करना पड़ेगा जिससे की मैं वापस आइलेंड की जेल पे जा सकूँगा पहले मेरा हुलिया बदल लेता हूँ जिससे कोई मुझे पैचाने नहीं और फिर मैं सोचता हूँ कि मुझे आइलेंड की जिल में कैसे जाने को होगा हम अब ठीक है अगर मैं किसी तरह से टेबल तक पहुंचता हूँ तो मेरा काम हो जाएगा बस किसी को शक न हो मैं वहाँ भूनी हुई बदक उसके साथ शराब थोड़ा चीज एक कप कॉफी और हम एक सिगार इतना शायद बस होगा मेरा पेट भी भर जाएगा मैं एल्प यू सो अरे ये क्या तुम्हारे पास तो अच्छे शूज और पैंट भी नहीं है पहनी के लिए कपड़े नहीं और आ जाते हैं मूँ उठा के यहाँ पे खाना खाने के लिए वहाँ कोई है इसे बहाँ निकालो इसे तुरन बहार फेग दो आउट I say get out from here हाई रे मेरी किस्मत देखो कुछ खाने को नहीं मिला और उपर से उसने मुझे बहार निकाल दिया कुछ तो करना ही पड़ेगा मैं एक पत्थर उठा कर वो काच फोड़ देता हूँ मतलब लोग भी कठा हो जाएंगे पुलिस आएगी और फिर मुझे पकड़के जेल में डाल देगी मेरी तमन्ना भी बुरी हो जाएगी ये काच किस्ने फोड़ी है मुझे क्या पता मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है अगर अगर इसने काच फोड़ी होती तो वो यहाँ पे खड़ा नहीं रहता बलकि ना दो ग्यारा हो गया होता पर ये तो यहीं पे खड़ा है इसका मतलब इसने काच तो नहीं फोड़ी होगी अरे अरे वहाँ पे तो कोई बाग रहा है शायद यह वही है जिसने कांज फोड़ी है मैं यहाँ पे क्यों खड़ा हूँ चलो मैं उसे जाके पकड़ता हूँ हे बगवान इस पुलिस ने भी मुझे नहीं पकड़ा अब मैं जेल कैसे जाऊंगा इस होटल में में मेरा नसीब आज माता हूँ यह होटल वैसे तो सादा है मेरा पीट भी भर जाएगा और शायद इतने पैसे तु मेरे पास होंगी चलो बिल प्लीज मेरे पास पैसे नहीं है जाओ जाओ जल्दी जाके पुलीस को बिला के लाओ तुमारे लिए पुलीस नहीं मैं ही काफी हूँ इसने तो मेरी हड़ी पसड़ी तोड़ थी पुलीस को भी नहीं बुलाया अब मैं जेल कैसे जाओंगा कुछ और सुचता हूँ आइडिया याहू चाहे कोई मुझे जंगली कहे याहू मेरी मर्जी मैं चाहे ये करूँ मैं चाहे वो करूँ मेरी मर्जी क्या ये आदमी पागल है ये हावड कॉलिज के बच्चे है वे सेलिब्रेशन कर रहे हैं और उसी दोरान ये इस तरह से चिलाते है पर आप परेशान मत होए ये आपको कोई हानी नहीं पहुचाएंगे हमें उपर से ओर्डर से कि हम इनी गिरिफ्ता न करे आज मेरे नसीब में ये क्या लिखा है क्यों कोई पुलीस वाला मुझे आज नहीं पकड़ रहा है क्या मेरा आइलेंड जहने का सपना बस सपना ही रह जाएगा ये मेरा चाता है पर ये तो मेरा चाता है सच मैं नहीं दूँगा चाता अगर आपको चाता चाहिए तो पुलीस को बुलाईए जाएए यही चोक में खड़े हैं वो जाएए बेटा मुझे माफ करतो ये तुम्हारा ही चाता है होगा मैं गलती से शायद इसे उठा लाया तुम ही रख लो इसे अरे पर पुलीस अरे मुझे इस चाते का क्या कम इसे यही पे फेक देता हूँ ये पुलीस वाले ऐसे कैसे सिर पे तो हेलमेट पहनते हैं हाथ में काठी लेके गुमते हैं पर मुझे तो कभी पकड़ते ही नहीं पकड़के जेल में भी नहीं डालते उन्हें ऐसा क्यूं लगता है कि मेरी कोई गलती ही नहीं काश उन्होंने मुझे पकड़के आईलेंड के जेल में भीजा होता चलो, यहाँ पे आराम से बैठता हूँ मेरे जैसे जिनके पास घर नहीं उनको इसी का सहारा है वे दिन कितने अच्छे थे मेरी मा, मेरी मित्र, मेरी आशा मेरी इच्छा, सब अच्छा अच्छा था और आज, आज का दिन कितना बुरा है मेरे मन की जैसा कुछ भी नहीं हो रहा है आज मेरा कोई अपना मेरे साथ नहीं है काश, वे पुरानी दिन लौट आए नहीं नहीं, मेरे पुरानी दिन ही अच्छे थे मैं अब इन सब से बहा निकल पड़ूंगा और ये सारा बुरा, पूरी बुरी दुनिया छोड़ दूंगा में एक अच्छा इंसान बनूंगा अभी तो मुझे बहुत कुछ पाना है मैं मेरे पूरी इच्छाएं पूर्ण करूंगा मैं कल ही काम ढूंडने जाओंगा वो जो फर्का व्यापारी है मेनी उससे पुरानी पहचान है उसने मुझे शायद एक ड्राइवर की नौकरी देनी चाही मैं कल ही उसके पास जाओंगा तुम इधर क्या कर रहे हो वो वो मैं तो चलो तीन महने के लिए अंदर मैं बुरा इंसान कितनी कोशिश की मैंने आइलिन के जेल में जाने की पर नसीब ने मेरा साथ नहीं दिया और आच और आच जब मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ तब मुझे जेल में जाना पड़ रहा है आपको हमारी कहानी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताईएगा आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो वो भी कीजिये शेर करने के लिए भूला नहीं बाई